Hi everyone, welcome back my channel Ghar ki rasoee. तो आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ गाजर का हलवे की recipe, जो कि सभी को बहुत ही अच्छी लगती है। winter स्टार्ट होते ही सभी के घरों में gajar ka halwa बनना स्टार्ट हो जाता है। तो आज मैं आपके लिए बनाने जा रही हूँ gajar ka halwa, वो भी एकदम Halwai style में। Halwai style में भी है और साथ ही साथ इसमें जो है हम बिना मावे के बनाने वाले हैं और ये फिर भी Halwai style में ही बन के तैयार होने वाली है। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। उसके पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं वो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और उनका मैं thanks कहना चाहूँगी जो मेरे चैनल को पहले से ही सब्सक्राइब कर रखे हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं।
तो यहाँ पे मैंने दो किलो गाजर लिए थे, जिसे मैंने अच्छे से वॉश करके ग्रेट कर लिया है। और अब हम यहाँ पे लेंगे एक pressure cooker. तो pressure cooker में हम ये ग्रेट किया हुआ गाजर ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे जो है मैंने सारे गाजर को इसमें ऐड कर दिया है। और अब इसी के साथ इसमें हम ऐड करेंगे दो कप दूध। तो दो कप दूध ऐड करने के बाद अब इसको जो है हम बंद कर देंगे। तो यहाँ बंद करने के बाद इसे तीन से चार सीटी आने तक हम इसे पका लेते हैं। और दूसरी तरफ मैंने दो लीटर दूध को उबलने के लिए रख दिया था। इसे बराबर चलाते हुए हमें उबालना है। तो इसे हमें बराबर चलाते रहना है और इसे हमें जो है गाढ़ा होने देना है। और दूसरी तरफ देख लेते हैं, यहाँ हमारा गाजर भी जो है अच्छे से पक चुका है। तो ये देखिए काफ़ी सॉफ्ट हो चुका है ये। तो इस तरह से gajar ka halwa बहुत जल्दी बन के तैयार होता है। और दूसरी तरफ ये गाजर दूध भी जो है अच्छे से जो है गाढ़ा हो चुका है, थिक हो गया है। और अब इसमें हम ऐड कर देंगे गाजर। तो यहाँ पे उबले हुए गाजर को हम इसमें ऐड कर देते हैं और अब इसको हम बराबर चला लेंगे अच्छे से। गाजर और दूध को हमें मिक्स कर देना है। तो यहाँ पे जो है हम किसी भी मावे का इस्तेमाल नहीं करने वाले हैं, सिर्फ दूध से ही हम बनाएंगे और ये बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है। और इसी के साथ मैं इसमें ऐड कर दूँगी कटे हुए बादाम और काजू और वन टीस्पून इसमें हम ऐड कर देंगे इलायची पाउडर। तो सबको कर देंगे मिक्स और मिक्स करके इसको हम बराबर चलाते हुए पकाएंगे। इस हलवे को पकाते समय हमें ध्यान रखना है कि छोड़ के बिल्कुल भी नहीं हटना है। इसको पकाते समय हमें इसे बराबर चलाते रहना है। तो यहाँ देख रहे हैं ये थोड़ा सब सूखना स्टार्ट हो चुका है धीरे धीरे। और अब इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे वन कप और वन फोर्थ कप शुगर। तो शुगर आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं और सबको कर देंगे हम मिक्स। तो यहाँ पे winter स्टार्ट होते ही हमारे यहाँ gajar ka halwa बनना स्टार्ट हो जाता है। तो हमारे यहाँ क्या सभी के यहाँ बनना स्टार्ट हो जाता होगा और सभी को बहुत पसंद आता है। तो ये आप देख सकते हैं कि कितना बढ़िया लग रहा है देखने में और बनने के बाद तो ये और भी ज़्यादा अच्छा लगने वाला है। तो जिसको बराबर चलाते हुए हम अच्छे से पकाएंगे और दूध को अच्छे से हम इसमें सूखने देंगे। और इसी के साथ हम इसमें हम ऐड कर देंगे टू टेबल स्पून घी। तो यहाँ पे मैं घी अब डाल रही हूँ। आप चाहे तो जब pressure cooker में मैंने इसे उबलने के लिए गाजर रखा था, आप उसी समय घी डाल करके गाजर को भून भी सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा हलवा बनके हो चुका है रेडी। तो इसको सर्व कर लेते हैं।
तो यहाँ पे जो है मैंने अपने हलवे को कर लिया है सर्व और थोड़े से काजू से कर लिया डेकोरेट। इसे बनाइए और ट्राई करिए और अपना फीडबैक हमारे साथ शेयर करिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। बाय।